एलो फेंड सबसे पहले तो आपको रच्छा बंधन की हारधिस सुपकामनाएं रच्छा बंधन का पर्व भारती संस्क्रति का ऐसा रत्न है जिसकी रस्मियों में सुंदर रिष्टे जिर्मिलाते हैं स्रवन मास्की पूर्वातित को रच्छा बंधन मनाया जाता है इसे आम तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं रच्छा बंधन से related English words with Hindi meanings तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो आज का हमारा first word है रच्छा बंधन रच्छा बंधन को हम इंगलिस में कहेंगे सिविलिंग फेश्ट सिविलिंग फेश्ट याई रच्छा बंधन हमार next word है सागा भाई बहन सागा भाई बहन को हम इंगलिस में कहेंगे सिविलिंग्स याई सागा भाई बहन नेक्ट वर्ड है हमारा भाई बहन का तेवहार जैसे रच्छा बंदन भाई बहन का तेवहार होता है इसे हम इंगलिस में कहाँगे सिविलिंग फेस्टिवल सिविलिंग फेस्टिवल नेक्ट वर्ड है मार राखी राखी को हम इंग्लिस में कहेंगे sacred thread sacred thread याई राखी next word है मारा राखी बांधना राखी बांधना को हम इंग्लिस में कहेंगे tie sacred thread next word है मारा आरती आरती को हम इंग्लिस में कहेंगे purification ceremony purification ceremony यानि आरती next word है मारा गांठ बांधना जैसे राकी में गांट बांधी जाती है तो इसे हम इंगलिस में कहेंगे not not यानि गांट बांधना next word है हमारा तिलक तिलक को हम इंगलिस में कहेंगे anoint या आप इसे तिलक भी कह सकते हैं next word है हमारा तिलक लगाना तिलक लगाना को हम इंगलिस में कहांगे apply तिलक Next word है हमारा मुँ मीठा कहांगे Sweden mouth Sweden mouth यानी मुँ मीठा कहांगे Next word है हमारा पैर छुना Touch feet Touch feet यानी पैर छुना Next word हमारा तोफा तोफा को कहांगे हम present या आप इसे कह सकते हैं gift नेक्स्ट वर्ड है हमारा लाखों में एक जैसे भाई अपनी बहन को कहता है कि मेरी बहन लाखों में एक है तो इसे हम इंग्लिस में कहेंगे वन इना मिलियन वन इना मिलियन यहीं लाखों में एक नेक्स्ट वर्ड है हमार रच्छा कहना जैसे भाई अपने वहन को रच्छा कहने का वच्छन देता है तो इसे इंगलिस में कहांगे प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट है रच्छा कहना तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आए हो लाइक कर देजे संटीज चैनल को कर लिजे सस्क्राइब क्योंकि हमको इससे मोटिवेशन मिलता है कि हम आप लोगों के लिए और भी ऐसी ही नॉलेज़वल वीडियो लेकर के आएं थांक यू